गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स आज हम अपनी हिंदी पाठ्य पुस्तक खुलते पंख का नया पाठ पढ़ेंगे। पाठ का नाम है ऋषि का आश्रम। तो ऋषि मतलब क्या होता है? ऋषि मतलब होता है साधु या संत, जो अलग रहते हैं, जो उनको दुनिया से कोई मतलब नहीं होता है। इंग्लिश में हम ऋषि को कहते हैं सेज, ठीक है? और आश्रम मतलब होता है उनका घर, जो ऋषियों का जो घर होता है, उन्हें हम, उसे हम आश्रम कहते हैं, ठीक है? तो चलिए पाठ को पढ़ते हैं। एक ऋषि थे, गंगा के किनारे उनका आश्रम था। एक ऋषि थे मतलब एक साधु थे। और गंगा गंगा क्या है? गंगा एक हमारी पवित्र नदी का नाम है है ना? गंगा। तो गंगा नदी के किनारे उनका आश्रम आश्रम मतलब उनका घर था, ठीक है? आश्रम में मृग इधर उधर घूमते थे। मृग मतलब होता है हिरन, डियर। तो उनके आश्रम में जो मृग थे, जो हिरन थे, वो इधर उधर घूमते रहते थे, ठीक है? मतलब उनको उन्होंने किसी पिंजरे में नहीं रखा हुआ था, उनको वे खुले घूमते रहते थे। चारों तरफ़ हरे वृक्ष थे। चारों तरफ़ मतलब चारों ओर, ठीक है? क्या थे? हरे वृक्ष, ग्रीन पेड़, ठीक है? वृक्ष मतलब पेड़, ट्रीज। दूर दूर से बालक आश्रम में शिक्षा लेने आते थे। दूर दूर से बोला है बालक मतलब बच्चे, यहाँ बालक मतलब बॉयज़ हैं, ठीक है? बच्चे आश्रम में, उनके आश्रम में, उनकी कुटिया में, उनके झोपड़ी में, उनके घर में शिक्षा मतलब उनसे नॉलेज लेने आते थे, ठीक है? पहले ज़माने में क्या होता था? पहले ज़माने में लोग स्कूल नहीं होते थे। पहले ज़माने में लोग साधु संत के पास भेजते थे अपने बच्चों को शिक्षा ग्रहण करने के लिए, ठीक है ना? उनके नॉलेज देने के लिए उनको। वे सब ऋषि की आज्ञा मानते थे, ठीक है? जितने भी बच्चे पढ़ने के लिए आते थे वे सब ऋषि की आज्ञा मानते, आज्ञा मतलब उनको ओबे करते थे। ज्ञान और अक्षय भी आश्रम में पढ़ते थे। तो इसी प्रकार से दो बच्चे थे, ज्ञान और अक्षय, वे भी आश्रम में पढ़ते थे। एक दिन वे जंगल में लकड़ियाँ बीनने गए। लकड़ियाँ बीनते बीनते शाम हो गई। तो एक दिन ज्ञान और अक्षय कहाँ गए? लकड़ियाँ बीनने। बीनने मतलब लकड़ियाँ इकट्ठी करने। अब लकड़ियाँ क्यों इकट्ठी कर रहे थे वो लोग? उन लोगों को खाना बनाना होगा। पहले ज़माने में जहाँ पे वो लोग पढ़ते थे ना, वहाँ पे उनको सारा काम अपना खुद ही करना पड़ता था, ठीक है ना? चाहे खाना बनाना हो, कपड़े धोना हो, घर अपने आसपास की साफ़ सफाई करना हो। जैसे हम हॉस्टल में रहते हैं तो हम लोग सारा काम खुद करना पड़ता है ना, तो उसी प्रकार से पहले ज़माने में जहाँ पे बच्चे पढ़ते थे आश्रम में, तो वहाँ पे उनको सारा काम खुद ही करना पड़ता था। तो ज्ञान और अक्षय भी लकड़ियाँ बीनने के लिए, इकट्ठा करने के लिए कहाँ गए थे?
जंगल में, और वहाँ पे उनको शाम हो गई करते करते। अचानक ज़ोर की आंधी आई, बारिश शुरू हो गई, दोनों मित्र भीग गए। अब अचानक से क्या हुआ, बड़ा बहुत तेज की आंधी आई, तूफान आया और बारिश शुरू हो गई और दोनों मित्र, जो दोनों दोस्त थे ज्ञान और अक्षय, वो भीग गए। अंधेरा हो गया था। आश्रम लौटते समय दोनों जंगल में भटक गए। अब अंधेरा हो गया क्योंकि वो लोग बारिश हो गई तो रुक गए होंगे कहीं पे, तो अंधेरा हो गया, उसके बाद रात हो गई तो वे लोग क्या हो गए, जंगल में भटक गए। जंगल में भटक गए मतलब वो लोग अपना रास्ता भूल गए कि उनको अंधेरे में समझ में नहीं आया कि आश्रम का रास्ता कौन सा है। वे भगवान को याद करने लगे, हे भगवान हम पर कृपा करो, हमारी रक्षा करो। अब जब वो जंगल में भटक गए तो उनको भगवान याद आए। दुख में होता ही है ना, हम भगवान को याद करते हैं। तो उन्होंने भगवान से बोला कि हे भगवान हम पर कृपा करो, कृपा मतलब हम पे दया करो बोला है, और हमारी रक्षा करो, हमको सेव करो बोला है। <clears throat> तभी आसपास किसी के चलने की आवाज़ सुनाई दी। ज्ञान और अक्षय ने डरकर एक दूसरे के हाथ पकड़ लिए और तभी उनको ऐसा लगा कि उनके आसपास में कोई चल रहा है। तो वो लोग डर के डर गए वो दोनों, कि उनको लगा कि कोई जानवर ना हो करके जंगल में है और अंधेरा भी था, तो उन्होंने डर के मारे एक दूसरे के हाथ पकड़ लिए। ऋषि लालटेन लिए दोनों को ढूंढ रहे थे, लेकिन जब उन्हें देखा तो वे एक ऋषि थे जिनसे वे शिक्षा ग्रहण कर लेते, वे ऋषि थे और वो लालटेन लेकर दोनों को ढूंढ रहे थे। लालटेन क्या होती है देखिए, यहाँ ऋषि के हाथ में ना लालटेन, ये जब लाइट, पहले ज़माने में तो लाइट होती नहीं थी, है ना, तो वहाँ पे वो लोग लालटेन का यूज़ करते थे। इसमें मिट्टी का तेल डालते हैं और बीच में से छोटी सी बत्ती जैसी निकलती है, उसको जलाते हैं, ठीक है ना। आजकल भी ये गाँवों में दिखाई देती है, मिलती है, आप में से बहुत से लोगों ने देखी भी होगी लालटेन। दोनों ने ऋषि को देखा, उनकी जान में जान आई। ऋषि ने दोनों को गले लगाते हुए कहा, पुत्र डरो मत, अब मैं आ गया हूँ। अच्छा, जब दोनों ने ऋषि को देखा, अपने गुरु को देखा, तो उनकी जान में जान आई, मतलब उनको थोड़ा अच्छा महसूस हुआ, है ना, कि अब हम हम में कोई खतरा नहीं है। और ऋषि ने दोनों को अपने गले लगाते हुए कहा कि पुत्र, बेटा, अब डरो मत और अब मैं आ गया हूँ। ठीक है, तो ये आपका पाठ था ऋषि का आश्रम।